प्यारे बच्चों, अभी हम किसी संख्या के वर्ग निकालने के तरीकों पर बात कर रहे थे। अब हम बात करेंगे कि किसी संख्या का वर्गमूल कैसे निकाला जाता है। वर्गमूल निकालने की दो विधियाँ, गुणनखंड विधि और भाग विधि। इसे आपने पिछली कक्षाओं में सीखा है। अभी हम आपके सामने एक ऐसी विधि रखने जा रहे हैं जो बहुत आसानी से आपको वर्गमूल का परिणाम देती है। यदि हमारे पास छोटी संख्याएँ हों तो हम संख्याओं को देखकर ही उसका वर्गमूल निकाल सकते हैं। उस तरीके के बारे में हम आपके सामने बात करना चाह रहे हैं। इस विधि को हम विलोकनम विधि के नाम से जानते हैं। तो देखिए, हम संख्याओं का वर्गमूल निकालना चाहते हैं और जिस विधि के बारे में हम बात कर रहे हैं वो विलोकनम विधि है। आपकी पुस्तक में एक तालिका दी हुई है, उस तालिका को हमने यहाँ पर दोबारा से बना लिया है ताकि इस पर आपके साथ विस्तार से थोड़ी बात कर लें। इस तालिका में आप देख रहे हैं कि हमने कुछ आ, कुछ चीज़ें यहाँ लिखी हुई हैं। जैसे हमने यहाँ लिखा है संख्या, संख्या का वर्ग और बीजांक। संख्याएँ जो हमने यहाँ पर ली हैं वो एक से लेकर दस तक की हैं, क्रमशः लिखी हुई एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। अभी हमने केवल दस संख्या ली है, इससे ज़्यादा भी आप ले सकते हैं। इन दस संख्याओं के वर्गों को फिर हमने यहाँ पर लिखा है। जैसे आप देखिए, एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ और इसी तरह से आगे हम बढ़ते हैं और दस का वर्ग सौ लिखा है। ये पूरी पंक्ति जो आप देख रहे हैं वो ऊपर लिखी हुई संख्याओं के वर्गों से संबंधित है, वर्ग यहाँ दिए हुए हैं। नीचे एक और पंक्ति आप देख रहे हैं, इस पंक्ति में आप देख रहे हैं ये सारे बीजांक हैं। ये जो आपको वर्ग संख्या प्राप्त हुई है उनका बीजांक यहाँ लिखा हुआ है। बीजांक निकालना आप जानते हैं, जो संख्या दी हुई है उसको आप जोड़ें और तब तक जोड़ें जब एक अंक आपको प्राप्त न हो जाए। तो आप बीजांकों को एक बार गौर से देखिए, एक का बीजांक एक, चार का चार, नौ का नौ, सोलह में दो अंक हैं, एक और छः, इन दोनों को हम जोड़ते हैं तो हमको सात मिलता है, तो सोलह का बीजांक सात कहलाता है। पच्चीस में भी दो और पाँच दो अंक हैं, इनको जोड़ने पर आपको सात मिलेगा, तो आप कह सकते हैं कि संख्या पच्चीस का बीजांक सात है। छत्तीस के बारे में सोचिए, छत्तीस में तीन और छः दो अंक हैं, इन्हें आप जोड़ेंगे तो आपको नौ मिलेगा, तो आप कह सकते हैं छत्तीस का बीजांक नौ है। उनचास के बारे में सोचिए, यहाँ चार और नौ है, आप जोड़ने पर देखेंगे कि आपको तेरह मिल रहा है, तेरह में फिर से दो अंक हैं, एक और तीन, इन दोनों को भी आपस में आप जोड़ दीजिए तो आपको चार मिलेगा, तो आप कह सकते हैं कि उनचास का बीजांक चार है।
चौंसठ के बारे में देखिए, चौंसठ में छः और चार है, जोड़ने पर आपको दस मिलेगा। दस में एक और शून्य है, उनको भी आप जोड़िए तो एक मिल रहा है आपको। इक्यासी का बीजांक नौ है और सौ का बीजांक एक है। तो आप बीजांकों को गौर से देखिए तो आपको कुछ खास चीज़ नज़र आएगी, एक कुछ पैटर्न नज़र आएगा। आप देखिए यहाँ पर आपको मिल रहा है एक, चार, नौ, सात, फिर ये संख्या रिपीट हो रही है। देखिए सात, नौ, चार और एक। तो यहाँ से लेके यहाँ तक आप देख रहे हैं कि एक, चार, नौ, सात सात, नौ, चार, एक और फिर यह नौ और एक रिपीट हुआ है। तो आप देख रहे हैं कि अगर किसी पूर्ण वर्ग संख्या का आप बीजांक निकालते हैं, हालाँकि एग्जाम्पल हमारा बहुत छोटा सा है, लेकिन इसके अलावा किसी और भी वर्ग संख्या में आप बीजांक निकाल के देखें तो आपको यही परिणाम मिलेगा। तो आप ये कह सकते हैं कि कोई भी यदि संख्या पूर्ण वर्ग संख्या है तो उसके बीजांक जो है वो एक, चार, सात और नौ ही हो सकते हैं। यदि उनका बीजांक इनके अलावा कोई और अंक या कोई और संख्या मिलती है एक से लेके नौ तक के बीच में, तब आप कहेंगे कि वो संख्या पूर्ण वर्ग नहीं हो सकती। इसे आप जांच करके भी देख सकते हैं। वैसे ही एक पैटर्न आपको यहाँ पर भी दिखाई पड़ेगा। आप देखिए जितनी हमें वर्ग संख्याएं मिली हैं उन सब की इकाई पर जरा गौर करें, आप ध्यान दें तो आपको पता चलेगा कि यहाँ इकाई में एक, चार, नौ है, यहाँ छः है, यहाँ पाँच है, फिर से यहाँ छः आया, नौ आया, चार और एक आया और शून्य आया। तो आप अगर इन सबको इकट्ठा करें तो आपको मिलेगा कि ये जितनी भी वर्ग संख्याएं आपने उदाहरण के तौर पर ली हैं, इन सब के इकाई का अंक या तो शून्य है या एक है या चार या पाँच या छः या नौ है। तो इस आधार पर आप ये कह सकते हैं कि यदि किसी संख्या की इकाई में शून्य, एक, चार, पाँच, छः, नौ हो तो वह संख्या पूर्ण वर्ग हो सकती है। हम ये नहीं कह रहे होगी ही, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं। ऐसी अनेक संख्याएं हैं हमारे पास जिनकी इकाई में ये अंक हमें मिलेंगे, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि वो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या हो। लेकिन हम ये कह रहे हैं यदि किसी संख्या के इकाई में शून्य, एक, चार, पाँच, छः, नौ हो तो वह संख्या पूर्ण वर्ग संख्या हो सकती है। इस कथन को आप दूसरी तरह से भी कह सकते हैं कि कोई भी पूर्ण वर्ग संख्या आप लें तो उसकी इकाई में इनमें से कोई एक अंक जरूर मौजूद होगा। इसको उल्टे ढंग से आप कह सकते हैं। आप देखिए यहाँ पर पूरी शून्य से लेकर नौ तक के जो अंकों की श्रृंखला है उसमें कुछ चीज़ें नहीं हैं, जैसे शून्य है, एक है, दो, तीन नहीं है, फिर चार, पाँच, छः है, सात, आठ नहीं है, फिर नौ है। तो आप ये कह सकते हैं कि यदि किसी संख्या की इकाई में दो, तीन, सात, आठ मौजूद हैं तो पक्के तौर पे आप कह सकते हैं कि वह संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। मैं फिर से रिपीट करता हूँ इस बात को, यदि किसी संख्या की इकाई में दो, तीन, सात या आठ हो तो आप दावे के साथ कह सकते हैं कि वह संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हो सकती।
चलिए, अब इस तालिका को हम फिर से एक दूसरे दृष्टि से देखते हैं और इकट्ठा करते हैं। हम संबंध बनाते हैं कि जो वर्ग संख्या की इकाई है और वर्गमूल संख्या की इकाई के बीच क्या संबंध है। तो वर्ग संख्या की इकाई को हम अगर यहाँ पर ध्यान से देखें तो हमें यहाँ पर ये संख्याएँ मिलती हैं। शून्य, एक, चार, पाँच, छः और नौ। किसी पूर्ण वर्ग संख्या की इकाई में ये संख्याएँ हो सकती हैं। अब इनके वर्गमूल के बारे में देखिए। यदि किसी पूर्ण वर्ग संख्या की इकाई में शून्य है तो उसके वर्गमूल की इकाई में क्या था? अब देख रहे हैं यहाँ पर सौ है वर्ग में और वर्गमूल में दस है। तो अगर वर्ग संख्या की इकाई में शून्य है तो वर्गमूल संख्या की इकाई में भी शून्य होगा। तो आप इसे लिख सकते हैं, यदि किसी संख्या के वर्ग वर्ग वाली संख्या की इकाई में शून्य है तो उसके वर्गमूल में भी इकाई में शून्य होगा। अब एक पे बात करिए। यदि किसी वर्ग संख्या की इकाई में एक है तो वर्गमूल में क्या होगा? आप देखिए, यहाँ पर वर्ग संख्या एक है, वर्गमूल संख्या भी इकाई में एक है। यहाँ पर आप देखिए, वर्ग संख्या की इकाई में एक है, लेकिन वर्गमूल संख्या की इकाई में नौ है। तो हम ये कह सकते हैं, यदि किसी संख्या के इकाई में एक है तो उसकी वर्गमूल वाली संख्या की इकाई में या तो एक होगा या नौ होगा। एक या नौ, दो में, इन दोनों में से कोई एक संख्या होगी वर्गमूल में। चार के बारे में देखिए। आप देख रहे हैं चार यहाँ मौजूद है और यहाँ भी है। आप यहाँ देखेंगे, अगर वर्ग संख्या की इकाई में चार है तो वर्गमूल की संख्या की इकाई में दो हो सकता है। तो आप लिख सकते हैं कि यदि वर्ग संख्या की इकाई में चार है तो वर्गमूल की संख्या में दो होगा और आठ भी हो सकता है। तो दो विकल्प आपको मिल रहे हैं। यदि किसी वर्ग संख्या, पूर्ण वर्ग संख्या की इकाई में चार है तो उसके वर्गमूल की संख्या में इकाई में या तो दो होगा या आठ होगा। अब पाँच के बारे में गौर करिए। आप देख रहे हैं कि पाँच केवल एक जगह पर आया है वर्ग संख्या में, पच्चीस में आया हुआ है और उसके वर्गमूल में भी पाँच है। तो यदि किसी वर्ग संख्या की इकाई में पाँच है तो आप कह सकते हैं उसके वर्गमूल संख्या की इकाई में भी पाँच ही होगा। छः को देखिए। छः भी दो जगह आपको दिखाई पड़ रहा है। चार का वर्ग सोलह, यहाँ इकाई में छः है और छः का वर्ग छत्तीस, यहाँ पर भी इकाई में छः है। तो यदि वर्ग संख्या की इकाई में छः है तो वर्गमूल संख्या की इकाई में चार या छः हो सकता है। तो हम यहाँ लिखें, यदि किसी वर्ग संख्या की इकाई में छः है तो वर्गमूल की संख्या की इकाई में या तो चार होगा या छः होगा। नौ के बारे में देखें।
नौ भी दो जगह आपको दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पर एक जगह नौ है और यहाँ भी उनचास में नौ इकाई में है। तो अब देखें यहाँ जब नौ है तो इसके वर्गमूल की संख्या में इकाई में तीन दिखाई पड़ रहा है और यहाँ उनचास के वर्गमूल वाली संख्या में सात दिखाई पड़ रहा है। तो आप यहाँ पर अपना एक नया परिणाम लिख सकते हैं कि अगर किसी संख्या, वर्ग संख्या की इकाई में नौ है तो उसके वर्गमूल की संख्या में इकाई में तीन हो सकता है या सात हो सकता है। तो आपके सामने एक तालिका यहाँ मिली। ये आपको विकल्प देते हैं कि यदि वर्ग संख्या की इकाई में ये अंक मौजूद है, संख्या मौजूद है तो उनके वर्गमूल की इकाइयों में ये सारी चीज़ें मौजूद होंगी। अब इनका उपयोग करके हम किसी संख्या का वर्गमूल निकालते हैं विलोकन विधि से। एक चीज़ यहाँ पर हम और जोड़ना चाहेंगे, यदि किसी वर्ग में, वर्ग वाली संख्या में जितने अंक होते हैं, जैसा मान लीजिए एक या दो अंक है, तो इनका वर्गमूल आप देखिए, यहाँ पर नौ भी आप चाहें तो लिख सकते हैं, चार भी लिख सकते हैं और एक भी लिख सकते हैं, और भी इनके बीच में कई सारी संख्याएं आएंगी। इसका वर्गमूल एक है, इसका वर्गमूल दो है, इसका वर्गमूल तीन है, इसका वर्गमूल चार है, इसका वर्गमूल नौ है। जैसे ही आप सौ में जाते हैं तो इसका वर्गमूल हमें मिलता है दस के बराबर। तो यहाँ से एक परिणाम हम निकाल सकते हैं कि वर्ग, पूर्ण वर्ग संख्या में संख्याओं के जितने जोड़े होते हैं, अब चूंकि यहाँ पर अकेली संख्या है तो यहाँ पर भी हमको वर्गमूल एक अंक का मिलेगा, लेकिन जैसे ही तीन अंक हुए पूर्ण वर्ग संख्या में आपको वर्गमूल में दो अंक मिलना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर दो जोड़े बनते हैं, ये पूरा जोड़ा नहीं बनता, लेकिन फिर भी दो, एक जोड़ा पूरा बना और एक और संख्या हमारे पास बची रह गई। तो जितने जोड़े इस तरह के बन सकते हैं उनके आधे, उनके आधे संख्याएं वर्गमूल में होती हैं, ये हमको परिणाम मिलता है। यदि किसी संख्या में चार पद हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, तो इनके वर्गमूल में हमको केवल दो पद ही मिलेंगे। और यदि पांच हो जाते हैं, पांच संख्याएं होती हैं, तो आप देखिएगा एक जोड़ा, दूसरा जोड़ा और एक अकेली संख्या, तो यहाँ पर हमको वर्गमूल में तीन संख्याओं, तीन अंकों वाली संख्या मिलेगी। तो ये एक और परिणाम है जिसे हमें ध्यान में रखना होगा और इन सब के आधार पर हमें कोशिश करते हैं कि हम किसी संख्या का वर्गमूल निकाल सकें। चलिए, एक संख्या है हमारे पास छः हज़ार आठ सौ नवासी।
इसका हम वर्गमूल निकालना चाहते हैं। तो सबसे पहली बात तो हम ये देखें कि कितने जोड़े बनते हैं। तो आप देख रहे हैं कि ये जो इकाई और दहाई की संख्याएँ हैं, उनका एक जोड़ा बनेगा और सैकड़े और हज़ार की संख्याओं का एक जोड़ा बनेगा। यानी इसका जब हम वर्गमूल प्राप्त करेंगे तो हमको दो अंक मिलेंगे। यानी इसकी जो वर्गमूल संख्या होगी वो दो अंकों वाली होगी, ये पता चलता है। इस जोड़े के आधार पर हम ये देखेंगे कि जो वर्गमूल वाली संख्या है उसकी इकाई में क्या हो सकता है और इस जोड़े के आधार पर हम तय करेंगे कि वर्गमूल मिलने वाली संख्या के दहाई में क्या हो सकता है। अभी इस तालिका में जो हम इस परिणाम पर पहुँचे थे उसके आधार पर देखिए इस संख्या की इकाई में नौ है। तो इसके वर्गमूल वाली संख्या में क्या हो सकता है, ये देखिए आप। आप देख रहे हैं यहाँ पर, अगर किसी वर्ग संख्या की इकाई में नौ है तो इसके वर्गमूल वाली संख्या में या तो तीन होगा या सात होगा। तो हमारे पास दो संभावनाएँ हैं कि अगर हमें दो संख्याओं वाली वर्गमूल संख्या मिल रही है तो उसकी इकाई में या तो तीन हो सकता है या उसकी इकाई में सात हो सकता है। अब आप देखिए, इसके आधार पर तो हमने इकाई की संख्या का अनुमान लगा लिया। अब हम इस अड़सठ को देखते हैं जो बाईं तरफ़ का जोड़ा है। और अड़सठ के बारे में आप देखिए कौन सी संख्या के नज़दीक है। आप देख रहे हैं कि पूर्ण वर्ग संख्याओं में चौसठ और इक्यासी इनके बीच में ही अड़सठ आता है। इसका मतलब यह है कि इस संख्या का वर्गमूल या तो आठ होगा या नौ होगा दहाई के अंक में। तो हम मान के चलते हैं कि इसकी संभावना या तो आठ है या नौ है। तो अगर हम ये देखें कि आठ का वर्गमूल चौंसठ है और नौ का वर्गमूल इक्यासी है तो हमें लगता है कि जो इक्यासी है वो अड़सठ से अधिक दूर है बनिस्बत चौंसठ के, यानी अड़सठ चौंसठ के पास की संख्या है। तो हम अनुमान लगा सकते हैं कि इसका जो वर्गमूल है वो आठ ही हो सकता है। नौ यदि हम लें तो हमें एक बड़ी संख्या मिलेगी जो इससे अधिक हो सकती है। तो इस अनुमान के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि अड़सठ का जो वर्ग, इस पूरी संख्या का जो वर्गमूल होगा उसकी दहाई में आठ के होने की संभावना अधिक है। यानी हमने इकाई में मान लिया था कि तीन या सात हो सकता है और दहाई के लिए हमने माना कि वहाँ आठ हो सकता है, यानी कि वो संख्या जो वर्गमूल होगी वो या तो तिरासी होगी या सतासी होगी। अब हम देखें कि इनके बीच की जो संख्या है, तिरासी और सतासी के बीच की जो पचासी है, पचासी का वर्ग निकालना आपके लिए बहुत आसान है। आपको एक तरीका याद होगा कि हम इसका वर्ग करते हैं और इस संख्या में से एक ज़्यादा का गुणा करते हैं, माने आठ में हम नौ का गुणा करें तो हमें मिलेगा बहत्तर।
इसका अर्थ हुआ कि पचासी का वर्ग सात हज़ार दो सौ पच्चीस है। अब सात हज़ार दो सौ पच्चीस और इस संख्या की तुलना हम करें कि ये कहाँ पर ठहरता है। सात हज़ार दो सौ पच्चीस पचासी का वर्ग है और संख्या छः हज़ार आठ सौ नवासी तिरासी या सतासी का वर्ग है। इसका मतलब आप देख रहे हैं कि छः हज़ार आठ सौ नवासी संख्या जो है वो सात हज़ार दो सौ पच्चीस से छोटी है। इसका मतलब इसका वर्गमूल इस संख्या का वर्गमूल से छोटा होगा, यानी इस संख्या का वर्गमूल पचासी से छोटा होगा और पचासी से छोटी संख्या हमारे पास तिरासी है। तो हम कह सकते हैं कि छः हज़ार आठ सौ नवासी का वर्गमूल तिरासी हो सकता है। अब आप गणना करके देखिए क्या तिरासी इसका वर्गमूल है, ये आप हल करें और पाएंगे कि तिरासी इसका वर्गमूल है। आप चाहें तो इसका हल करके देख सकते हैं।